Shell. This valence electron is much more weakly bound than those in inner shells.
Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. Yes, we are back and we are back live once again. हम लगातार आपके साथ लाइव सेशंस कर रहे हैं और आपके सिलेबस को फिनिश करने की तैयारी कर रहे हैं। हाँ, मैं यकीन दिला सकता हूं आपको कि अगर आप मेरे सच्चे सुपरस्टार्स तो यकीन जानिए सिर्फ और सिर्फ फॉलो करिए हमें और हमारे लेसन वीडियोस को फॉलो करिए, आपका सारा सिलेबस इन टाइम हो जाएगा। जैसा कि ऑलरेडी प्रॉमिस्ड है, हम आपके साथ सब कुछ बिफोर टाइम कर देंगे। यस, बिफोर टाइम कर देंगे, आपके प्री बोर्ड से भी पहले। यस, प्री बोर्ड से भी पहले आपके पास सारे लेसन वीडियोस होंगे, वो भी लेटेस्ट कंसेप्ट के साथ और साथ में सारे नोट्स। हाँ, हम ये वचन दे रहे हैं आपको कि ये सब कुछ आपको मिलने वाला है, लाइव मिलने वाला है, रिकॉर्डेड सेशन में मिलने वाला है। और अगर आप सोच रहे हैं कि आप लाइव सेशन मिस कर देंगे, आप नोट्स मिस कर देंगे जो हम आपको टेलीग्राम चैनल पे दे रहे हैं, याद यकीन मानिए ये आपको बाद में खरीदना पड़ जाएगा। सच कह रहा हूं मेरे सच्चे सुपरस्टार्स, यकीन जानिए ये सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री है जो हम आपके लिए कंटेंट ला रहे हैं। सारे नोट्स फ्री है, टेस्ट सीरीज फ्री है हमारे, हमारे पास सारे लाइव लेसन्स और रिकॉर्डेड वीडियोस। हम किसी का कोई भी चार्जेस अभी तक नहीं ले रहे हैं, बट आपसे बार-बार यही कह रहे हैं कि क्या ये हमेशा फ्री हो सकता है? जी नहीं। I have family to feed, I have my you know other obligations. तो कहीं ना कहीं मुझे लगेगा कि जहां I am needing it, I will start charging. हाँ, मेरा चार्ज बहुत नॉमिनल होगा, ये वचन दे रहा हूं, बट कहीं ना कहीं आज नहीं कल आपको यही जो फ्री में मिल रहा है शायद आपको खरीदना पड़ जाएगा। तो इसी के लिए कह रहा हूं बार-बार कि इन लाइव लेसन्स में रेगुलर रहिए, take the advantage of all the live lesson and recorded lessons that I am providing you in your in your channel. हाँ, अगर आपने हमारे टेलीग्राम वाले चैनल को भी ज्वाइन नहीं किया है तो वहां भी ज्वाइन कर जाइए, क्योंकि वहां ढेर सारे एक्सक्लूसिव कंटेंट्स, नोट्स, वीडियोस, बहुत सारा यस रिसर्च मटेरियल आपको मिलता है, वो भी फ्री में मिलता है। हाँ, I am powered by you know Educart to provide you many of the things absolutely free. बहुत सारे कंटेंट्स हम आपको Educart के माध्यम से क्या कर पा रहे होते हैं, दे पा रहे होते हैं। कुछ उनके नोट्स होते हैं, कुछ पीडीएफ्स होते हैं, टेस्ट सीरीज होती है, वो सब कुछ हम आपको दे पा रहे होते हैं। वो भी अब आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिए, वो हम आपको फ्री दे पा रहे होते हैं। बट याद रखिए, क्या सर्वदा और हमेशा सब कुछ फ्री हो सकता है? और क्या आप फ्री की वैल्यू कर रहे हैं?
शायद ये क्वेश्चन आपके दिल के लिए है, आपके अपने लिए है, तो प्लीज शुरू हो जाइए और अपनी खातिर, यस, अपनी खातिर क्या करिए, तैयारियां करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है आप अच्छे स्कोर पा सकते हैं अभी से तैयार करने पर। मैंने कहा हो सकता है, इसलिए अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो गारंटी है कि आपके नंबर तो 95 प्लस हैं। यस, मेरे साथ आपकी श्योरिटी है, और कहीं और पे I don't know, you have your own choices. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, Analytical Chemistry की बात करते हैं आज, क्योंकि ये चैप्टर आपके बेसिक चैप्टरों में आता है। यस, अब आप कहेंगे कि केमिस्ट्री का बेसिक अगर चैप्टर पढ़ना है तो आपको Analytical Chemistry को बहुत अच्छे से देखना चाहिए from beginning to the end. क्या है इस चैप्टर में Analytical Chemistry में? तो इस Analytical Chemistry में केमिस्ट्री का रिएक्शंस का बेस है। आपके पास कैटायन एनायन का बेसिक नॉलेज इस चैप्टर से आने वाला है। अगर आपने क्लास नाइन्थ में लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री नाम का चैप्टर बहुत थरर नहीं किया था, बहुत सुपर से नहीं किया था, उसका एक कह सकते हैं ये इमेजिनरी चैप्टर है जिसपे रिएक्शंस सारे बेस्ड हैं। आपको आइडेंटिफाई करने में मदद करेगा। हाँ, आपको आइडेंटिफाई करने में मदद करेगा कि कोई प्रेसिपिटेट कॉपर है कि कैल्शियम है कि आयरन है कि फेरस है, क्या ये है Analytical Chemistry. चलिए स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये चैप्टर आपके प्रैक्टिकल एग्जाम में भी आपको मदद करने वाला है और इस चैप्टर से काफी सारे ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। हाँ, ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन इस चैप्टर से आने वाले हैं, जिसमें आपको क्या करेगा, solution X is mixed with solution Y, it produces a white precipitate which is chalky white and in excess it is insoluble. क्या है वो सब्सटेंस? Name that cation. हाँ, अभी मैं तुमसे पूछ रहा हूं और मुझे बताओ इसका आंसर क्या है। नहीं मालूम है? चलो दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, फिर दूंगा आपको इसका कैसे जवाब लिखना है। When a solution, when a solution of a metallic ion is mixed with ammonium hydroxide solution, first drop wise, हाँ पहले ड्रॉप वाइज अमोनियम हाइड्रोक्साइड डालेंगे and a bluish precipitate is formed which in excess, which in excess results in soluble bluish color throughout. Name the, name the cation. तो अगर आप जवाब नहीं जानते हैं तो आइए इसका जवाब आप देखें मेरे साथ। देखें इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये रिएक्शंस भी इंपॉर्टेंट है और आपके जो केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल के मार्क्स हैं वो भी आ जाएंगे। प्लस इस चैप्टर पे बेस्ड ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन जो है, हाँ ऑब्जर्वेशन और रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चन जो आते हैं बोर्ड में वो इस चैप्टर में आपको मिल जाएंगे। थोड़ा ध्यान से करेंगे इस चैप्टर को।
चलिए, चैप्टर छोटा है पर बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। आइए थोड़ा सा फास्टली इसको फिनिश करते चलेंगे। पहले कुछ टर्म्स के डेफिनेशन समझ लेते हैं। जब हम बात करते हैं एनालिसिस की, एनालाइज करना मतलब क्या होता है? डिटरमाइन करना, फाइंड करना। क्या हम फाइंड करना चाहते हैं? केमिकल कंपोनेंट्स का पता लगाना चाहते हैं। आप जानते हैं कि कॉपर सल्फेट की जब बात कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि कॉपर और सल्फेट, कॉपर एक कैटायन है और सल्फेट एक एनायन है। याद रखिएगा, जब भी आप कोई केमिकल कंपाउंड, फिर से जब भी आप कोई केमिकल कंपाउंड की मुझसे बात कर रहे हैं, लेट से मैंने जब भी लिखा कॉपर सल्फेट लिख दिया, तो जो पहला, जो ये पहला वाला एलिमेंट होगा या पहला वाला जो आयन होगा वो कैटायन होगा हमेशा। Always it will be a cation, that means ये एक पॉजिटिव चार्ज होगा। और जो बाद वाला, यस, ये जो नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाला जो रेडिकल है, नेक्स्ट वाला जो एलिमेंट होगा, हाँ रेडिकल और एलिमेंट मैंने दोनों बोल दिया, हाँ radical is group of elements, group of elements which together act as one. जैसे सल्फेट SO4, ये क्या है? एक रेडिकल है, इसमें सल्फर भी है और ऑक्सीजन के चार एटम भी हैं, इसीलिए क्या है ये रेडिकल, इसीलिए दे एक्ट एज वन, ठीक है। और सल्फर अकेला होता, ऑक्सीजन अलग अलग होता, दोनों अलग अलग होते, तो they are separately known as elements, ठीक है। तो ये जो बाद वाले जो रेडिकल, रेडिकल या एलिमेंट होते हैं, ये होते हैं एनायन। हाँ, एनायन मतलब नेगेटिव चार्ज आयन। आपको बताना है, हाँ आपको बताना है where does the cation gets collected. Cation एक इलेक्ट्रोलिसिस में कहां कलेक्ट होता है, आपको बताना है। तब तक मैं आपके आगे क्वेश्चंस का जवाब दूंगा, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछे थे। एक चौकी व्हाइट प्रेसिपिटेट का पूछा था, व्हाइट प्रेसिपिटेट पूछा था, और एक ब्लूइश कलर का पूछा था, ब्लूइश प्रेसिपिटेट। आइए इसको समझते हैं। तो एनालिसिस की जब बात करते हैं तो हमें डिटरमाइन करना है, हमें फाइंड करना है कंपोनेंट्स के बारे में। ये चैप्टर इसी में हेल्प करता है। बिना जाने, यस, बिना आप उस एलिमेंट के बारे में जाने भी कि वो एलिमेंट देखने में कैसा है, फिजिकली कैसा दिखता है, आप तब भी क्या कर सकते हैं, उनके बारे में बता सकते हैं। कैसे बताएंगे, यही इस चैप्टर में है। क्वालिटेटिव एनालिसिस की जब बात करते हैं तो हमें बात करनी होती है अननोन सब्सटेंसेस को फाइंड करना है, जिसके बारे में मैं आप बात कर रहा था। अननोन सब्सटेंस भी आप लैब में जाकर के बता सकते हैं कि वह सब्सटेंस कौन सा एलिमेंट है, कौन सा कैटायन है, कौन सा एनायन है। जी सच कह रहा हूं, कमाल की है केमिस्ट्री आपकी। हाँ, ये आप पढ़ भी रहे हैं अभी। और क्वांटिटेटिव एनालिसिस की जब बात करते हैं तो आप बताते हैं उसके अंदर कॉम्पोजिशन ऑफ मिक्सचर्स क्या है, क्या-क्या चीजों को मिलके बनाया गया है, हाँ उसका पूरा कॉम्पोजिशन बताते हैं। क्वांटिटेटिव जब भी बात करते हैं तो ऑब्वियस बात है इसमें संख्या आ जाती है, है ना, मात्रा आ जाती है।
किसका यूज करना है, किसका यूज करना है फाइंड करने के लिए? तो यूज करना है अल्कली का। कौन सी कली? फूलों की कली? नहीं नहीं, alkali. Bases that are soluble are formed as alkali. इसका मतलब यह हुआ कि all alkalis are bases but all bases are not alkali. ये क्लियर होना चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि देखिए अगर कुछ बेसेस ऐसे हैं जो पानी में मिलाने पर, यस, उसका सोल्यूशन, एक्वस सोल्यूशन बनाने पर वो सॉल्युबल नहीं होते हैं, सो दे आर नॉट अल्कलीज। अब अल्कलीज, अल्कलीज हेल्प करते हैं डिटर्मिनेशन ऑफ आयंस में, डिटर्मिनेशन ऑफ आयंस में। तो alkalis are added to the salt solutions. जब किसी सॉल्ट सोल्यूशन में अल्कली को ऐड करते हैं तो वो कलर्ड प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, और मेटल किसका होता है प्रेसिपिटेट? किसी मेटल हाइड्रोक्साइड का। किसका होता है? किसी मेटल हाइड्रोक्साइड का होता है। और वही प्रेसिपिटेट के कलर से हम मेटल के बारे में, उस कैटायन के बारे में बता पाते हैं। तो alkalis help to analytically, analytically determine the cation. Alkali he cation बताने में हमें मदद करती है। और कौन से अल्कली का इस्तेमाल करने वाले हैं भाई? कौन सी अल्कली इस्तेमाल करेंगे? तो हम इस्तेमाल करेंगे NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल करना है। और किसका करना है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ये दो बेसिक अल्कलीज है जिनका हम यूज करेंगे। पहले इन अल्कलीज को हम ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे सॉल्यूशंस में, मेटल सॉल्यूशंस में, और बाद में क्या करेंगे, उसी सॉल्ट सॉल्यूशन में एक्सेस में ऐड करेंगे और तब डिटरमाइन करेंगे कि क्या कलर चेंज हो रहा है। ठीक है, अब आता है वर्ड रीएजेंट। हाँ, रीएजेंट। अब आप मुझसे कहेंगे रीएजेंट क्या है, तो आप खुद ही जानते हैं कि जब कोई आप केमिकल रिएक्शंस लिखते हैं तो आपको किसी रिएजेंट की जरूरत पड़ती है जिससे वो क्या होते हैं, फॉर्म हो रहे होते हैं। तो रिएजेंट क्या है? रिएजेंट, ओ, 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 रिएजेंट क्या है? तो रिएजेंट वो सब्सटेंस है जो रिएक्ट करता है और एक अनदर सब्सटेंस फॉर्म करता है। रिएजेंट्स ही रिएक्ट करके एक नया सब्सटेंस पैदा करते हैं, रिएजेंट, समझ जाओ। आइए अब हमारी बारी है समझने की एक टर्म प्रेसिपिटेट की। क्या चीज? हाँ, शुगर लिया आपने, हाँ एक स्पून शुगर लिया और एक ग्लास ऑफ वाटर मिक्स किया, बताओ क्या होगा? क्या होगा बताओ? इतना इजी चीज पूछ लिया। अगर आपने लिखा है कि सॉल्यूशन बन जाएगा, यू आर एब्सोल्युटली राइट, पर इस सॉल्यूशन में, इस सॉल्यूशन में कोई चीज इनसॉल्युबल है क्या? अगर आपने एक स्पून ऑफ शुगर को वाटर में स्टीयर कर दिया, घुमा दिया, मिला दिया, क्या मिलेगा आपको?
अगर आप कहते हैं शुगर सोल्यूशन तो यू आर एब्सोल्युटली राइट। तो ये जो सोल्यूशन है, ये जो शुगर सोल्यूशन है, इसमें कोई प्रेसिपिटेट नहीं है। यही चीज आप नॉर्मल घर का जो सॉल्ट है, हाँ जो घर में नमक खा रहे हैं आप, उसको भी करके देख सकते हैं, सॉल्यूशन बन जाएगा। तो प्रेसिपिटेट में क्या खास बात होती है? हाँ, प्रेसिपिटेट तब बनता है जब वो डिसॉल्व नहीं होता है। हाँ भाई, आपने शुगर की जगह सैंड पुट कर दिया एक ग्लास ऑफ वाटर में, अब कितना भी आप उसको स्टीयर कर लीजिए, कितना भी उसको चक्कर घुमा लीजिए स्पून से, नहीं डिसॉल्व होगा। और थोड़ी देर बाद क्या होगा, अगर वो ऊपर है तो वो सेटल डाउन हो जाएगा नीचे, क्योंकि वो इनसॉल्युबल है। तो ऐसे एलिमेंट्स क्या करते हैं, नीचे जो बैठ जाते हैं, डिसॉल्व नहीं होते हैं, इन्हें हम कहते हैं केमिस्ट्री में प्रेसिपिटेट। तो ऐसा कौन बनाता है? मैंने कहा ऐसा अल्कली बनाती है। तो action of alkali on metals, alkali और मेटल रिएक्ट करते हैं, अल्कली और मेटल रिएक्ट करते हैं, क्या करते हैं उसके बाद देखिए, अल्कली मतलब मैंने बताया था सॉल्युबल बेसिस, तो अल्कली ध्यान से देखिए क्या रिएक्शन है, प्लस मेटल क्या फॉर्म करेंगे। अगेन अल्कली और मेटल जब भी रिएक्ट करेंगे तो मेटल मेटल का हाइड्रोक्साइड फॉर्म करेंगे। ये जो मेटल का हाइड्रोक्साइड है इसके साथ रिलीज करेंगे हाइड्रोजन। देखिए मेटल का हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन, ये जो मेटल हाइड्रोक्साइड है यही कलर वाला प्रेसिपिटेट होगा, इससे आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा। क्या कहते हैं? <laughs> इससे यही प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगा और इससे हम कैटायन को आइडेंटिफाई कर लेंगे। ठीक है, so alkalis react on metal cations and result in formation of their hydroxides which often appear as precipitate. याद रखिएगा, all metal hydroxides do not appear as precipitate, not all मैंने बोला, कुछ कुछ ही कलर्ड प्रेसिपिटेट बनते हैं। ठीक है, और उस कलर से हम पहचान लेते हैं कि वो कौन सा कैटायन है। यही है वो चमत्कार और जादू, है ना, अननोन एलिमेंट्स को पहचानने का तरीका यूजिंग दी अल्कली। और प्रेसिपिटेशन क्या है? अरे प्रेसिपिटेट तो वो इनसॉल्युबल मेटल हाइड्रोक्साइड है जिसको मैंने बताया, जो कि डिसॉल्व नहीं हो रहा है, है ना। ये प्रेसिपिटेशन वो प्रोसेस है, क्या ये वो प्रोसेस है जिससे ये इनसॉल्युबल सब्सटेंस प्रोड्यूस हो रहा है। कैसा प्रोसेस है? फॉर्मेशन ऑफ इनसॉल्युबल सॉलिड। एक इनसॉल्युबल सॉलिड फॉर्म हो रहा है जब वो सॉल्यूशंस में मिक्स हो रहा है, और इसको कहते हैं हम लोग प्रेसिपिटेशन। तो प्रेसिपिटेशन में प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। अब किस सॉल्ट में कौन सा प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, इसके लिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना है हमारी बात को।
कलर याद करना पड़ेगा तुमको, हाँ हमेशा काम आने वाला है, not now always throughout. और ये बेसिक चैप्टर है, आपके आगे यस इलेवन ट्वेल्थ में इसका बहुत ही डिटेल्ड वर्जन आपको पढ़ना है। जो ये हम टॉपिक पढ़ रहे हैं आज Analytical Chemistry, पांच पेज का टॉपिक है हार्डली, पर आप इसको बहुत डिटेल्ड वे में पढ़ेंगे इन इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, और तब आपको बहुत काम आने वाला है ये आज का ये नॉलेज। तो हम कुछ सॉल्ट्स के बारे में जानेंगे। जब हम मेटल सॉल्ट्स की बात करते हैं तो जितने भी रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट हैं, sir representative element, elements of group one, कौन सा group? Group one, elements of group one, two, thirteen to seventeen. आइए मैं आपको दिखा दूं, मैंने स्क्रीन पे आपके लिए इसीलिए एक पीरियोडिक टेबल सामने रखा था। याद रखिएगा, साइंस के स्टूडेंट्स के लिए, केमिस्ट्री के स्टूडेंट्स के लिए periodic table is as important as a time table. कहीं नोट कर लिया? Periodic table is as important as a time table. जैसे आप टाइम टेबल अब याद नहीं करते हैं, आप रोज का टाइम टेबल क्या करते हैं, बिना सोचे, यस, बिना प्लानिंग के भी अपना टाइम टेबल डाल लेते हैं, क्योंकि now you have in your head, अब वो टाइम टेबल आपके दिमाग में जा चुका है। तो इसको भी अपने दिमाग में फिट कर डालो, इसको भी यहां पर फिट कर डालो, क्योंकि ये आपके केमिस्ट्री का सबसे बेसिक कंसेप्ट है, है ना। ये पूरे एलिमेंट्स को एक साथ याद करने का, उनकी प्रॉपर्टीज को समझने का एक सिंपल सा सोल्यूशन है पीरियोडिक टेबल। आप पूरी केमिस्ट्री के सारे एलिमेंट्स नहीं याद कर सकते, बट ये है उन सारे एलिमेंट्स को आपको एक जगह शो करता है, उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में बताता है, उनके प्रॉपर्टीज में होने वाले वेरिएशंस के बारे में बताता है। एक ही टेबल सारे एलिमेंट्स की जान है पीरियोडिक टेबल। तो अगर हम बात करें ग्रुप वन की, ग्रुप टू की, ग्रुप थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, सेवनटीन, तो one, two, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen and seventeen, ये एलिमेंट्स कहलाते हैं रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट। कौन से एलिमेंट हैं? रिप्रेजेंट, शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स। अर्थात ये वो एलिमेंट्स हैं जिसको आपको डिटेल्ड में स्टडी करना है। हाँ, तुम लोगों को उसको डिटेल में स्टडी करना है। और रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स जो पहले बीस तक हैं, फर्स्ट ट्वेंटी तक हैं, यही आपके सिलेबस में है, यही आपको क्या करना है, याद करना है, फर्स्ट ट्वेंटी। तो जब इन रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स में जो ग्रुप्स मैंने बात किया, ये एलिमेंट्स यूजुअली कलरलेस होते हैं। इसका मतलब है इनकी मेटल सॉल्ट्स जब हाइड्रोक्साइड फॉर्म करती है तो दे आर कलरलेस।
ये एलिमेंट्स बेसिकली कलरलेस होते हैं, जिनमें से आपने देखा कि सोडियम मैग्नीशियम भी आता है और इवन पोटेशियम कैल्शियम भी आता है। दे आर कलरलेस प्रेसिपिटेट्स। ठीक है, अब आता है जो सॉल्ट्स, जो सॉल्ट्स बीच में, इनको कहते हैं हम लोग टिपिकल एलिमेंट्स। कौन सा एलिमेंट्स है ये? टिपिकल एलिमेंट्स है। ट्रांजिशन नाम है इसका एक्चुअली में। क्या नाम है? ट्रांजिशन। क्यों टिपिकल एलिमेंट से क्यों अलग है औरों से, दूसरों से डिस्टिंग्विश कैसे हैं, इनसे अलग कैसे हैं रिप्रेजेंटेटिव वालों से? Group number 3 to group number 12 के एलिमेंट्स ट्रांजिशन है, औरों से अलग हैं, क्योंकि ये वो एलिमेंट्स हैं जिनकी दो शेल्स इनकम्प्लीट है। कितनी? मैंने बोला दो शेल्स, लास्ट सेल और second last shell, penultimate shell उसे बोलते हैं। ये दो शेल्स इनकी इनकम्प्लीट है, सबकी, इन सब की, यहां तक सबकी। ये ऐसे एलिमेंट्स हैं जो टिपिकली रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट से अलग हैं। रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स की सिर्फ और सिर्फ लास्ट शेल, जिसको हम कहते हैं वैलेंस शेल, लास्ट शेल ही इनकम्प्लीट होती है इनकी, लास्ट शेल इनकम्प्लीट है जिसको हम कहते हैं वैलेंस शेल। जबकि इसमें क्या होने वाला है, इसमें लास्ट शेल और सेकंड लास्ट शेल दोनों ही शेल्स इनकम्प्लीट है और इनका, इनका प्रेसिपिटेट कलर्ड प्रेसिपिटेट होता है। ट्रांजिशन एलिमेंट्स में कलर्ड प्रेसिपिटेट निकलते हैं, कोई ना कोई कलरफुल निकलेगा। चलिए आइए थोड़ा सा इनके बारे में देखें। हाँ, थोड़ा सा इनके बारे में देख लेते हैं। तो ट्रांजिशन एलिमेंट्स आपको कलर्ड प्रेसिपिटेट देने वाले हैं, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स आपके पास कलरलेस, कलरलेस प्रेसिपिटेट फॉर्म करते हैं। और अब आपको कुछ कलर्स याद करने होंगे जो हम बता रहे हैं आपको। ये कलर आपको याद करना जरूरी है। हाँ, कलर ऑफ दी सॉल्ट्स याद रखिएगा, इन मेटेलिक सॉल्ट्स का जब हम कैटायंस पता करते हैं तो इनके कलर से ही पहचान लेते हैं, इनके कलर से पहचान लेते हैं। जैसे अमोनियम आयंस, देखिए ये कलरलेस ही रह जाता है। अगर आप मुझसे पूछेंगे इसका कलर क्या है तो मैं कहूंगा कलरलेस। क्या कलरलेस या व्हाइट बोलूंगा तो कंफ्यूज मत होइएगा। कलरलेस मतलब समझ ही गए कि do not form any colour, ठीक है ना। उसी तरह से sodium colourless, potassium colourless, calcium colourless, magnesium colourless, हालांकि व्हाइटिश प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है पर एक्सेस में सॉल्युबल है। उसी तरह से एल्यूमिनियम, लेड और zinc, zinc white precipitate form करता है। आ जाइए, लेड व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, बट जब हम इसको एक्सेस में मिला रहे होते हैं तो ये प्रेसिपिटेट सॉल्युबल हो जाता है, ठीक है। अब इनका ये जो कलर है जो हम नीचे दिखाने जा रहे हैं, ये कलर आपको याद करना ज्यादा जरूरी था। ये कलर थोड़ा सा अच्छे से याद कर लीजिए, स्पेसिफिकली कलर ब्लू। ब्लू को जब भी आएगा, हाँ ब्लू विट्रॉल आप याद कर लीजिए, याद है blue vitriol, copper sulphate crystals को। तो ब्लू कलर किससे एसोसिएटेड है? कॉपर से, कॉपर आयंस याद रखेंगे। कॉपर के कैटायंस ब्लू है, अगर आयरन है तो वो लाइट ग्रीन होगा। याद रखिएगा जी Fe2+ है, इसे हम फेरस कहते हैं। जब हम Fe2+ की बात करते हैं तो हम फेरस की बात करते हैं, इसकी वैलेंसी 2+ है, ध्यान दीजिएगा। और हम फेरिक की बात करते हैं तो फेरिक ब्राउनिश होता है, कैसा? ब्राउनिश होता है, ठीक है। फेरिक आयंस ब्राउनिश होता है और nickel ions green, cupric chromium ions again green और मैंगनीज आयन पिंक। देखा, पिंकी भी है हमारे पास और वो है मैंगनीज, ठीक है। बहुत रेयरली हम यूज कर रहे होते हैं इस एलिमेंट्स को, बट आपको कलर याद होना चाहिए, you need to learn the. हाँ, और कॉमन कलर्स किसके हैं? कॉमन कलर्स ऊपर के हैं, ये लेड, कॉपर, फेरस, फेरिक, इनके इनके ज्यादा अच्छे से कलर रहते हैं। आइए कुछ हम लोग अब एनायंस दिखाएं आपको, अर्थात नेगेटिव चार्ज आयंस दिखाएं, और इनका देखिए कुछ कलरलेस दिखाऊंगा और कुछ कलर दिखाऊंगा। कलरलेस ज्यादा है, देख लीजिए। कलरलेस में कौन कौन से हैं देखिए, क्लोराइड आयन कलरलेस होता है, सल्फेट आयन कलरलेस है, कार्बोनेट कलरलेस है, नाइट्रेट कलरलेस है, हाइड्राइड कलर है, bicarbonate, sulphide, bromide, colourless, colourless, colourless. देखिए इतने सारे कलरलेस क्यों याद करा रहे हैं आपको? क्योंकि इन्हीं कलर से आप आइडेंटिफाई कर पाते हैं एलिमेंट्स के बारे में। किसी कंपाउंड का आप एनालिसिस जब करते हैं तो आपको एक कैटायन और एक एनायन मिलता है, और उस कैटायन एनायन के कलर्स को आप जोड़ करके बता सकते हैं कि वो कंपाउंड कौन सा है। और इसीलिए चैप्टर का नाम है Analytical Chemistry, ठीक है ना। आप चीजों को एनालाइज कर रहे हैं। और अब कलर्ड आयन याद कर लीजिए, जब हम परमैंगनेट आयंस की बात करेंगे तो उसका कलर भी पिंकी है, तो दो पिंकी मिल गए, याद है ना। मैंगनीज भी बताया था थोड़ी देर पहले, याद है मैंगनीज, और ये रहा वो मैंगनीज, देख लीजिए पिंकी। और क्रोमियम, ये क्रोमियम का कलर यहाँ पे क्या है, डाइक्रोमेट आयंस है, इसीलिए इसका कलर है ऑरेंज, और क्रोमेट का आयंस है येलो। क्या क्रोमेट का कलर है येलो। आइए स्टार्ट करते हैं। कुछ बेसिक डेफिनेशन आपने कर ली है, अब कुछ रिएक्शंस समझेंगे। ये रिएक्शंस आपको एज इट इज याद करने पड़ेंगे। हाँ, रिएक्शंस भी याद कर लीजिए। आपको यूजुअली क्या होगा, आपको यूजुअली एलिमेंट्स के रूप में क्या मिलेंगे, एक पाउडर्ड सब्सटेंस मिलेंगे। आपको उसका फिजिकल रूप पहचानना है। लैब एक्सपेरिमेंट्स की बात कर रहा हूं, आपके लैब में ऐसा भी होगा। और या तो आपको क्या मिलेगा, कहेगा कि एलिमेंट एक्स है ना, a compound X is given to you, क्या a compound X is given to you and A solution of X is made. कैसे सोल्यूशन बनाएंगे? इसमें डिस्टिल्ड वाटर ऐड कर देंगे, solution of X is made. और जब आप इसका सोल्यूशन बनाएंगे तो मैग्नीशियम सल्फेट का सोल्यूशन बन चुका होगा। इस मैग्नीशियम सल्फेट में क्या करना है? You have to add sodium hydroxide. कैसे ऐड करना है? पहले ऐड करना है ड्रॉप वाइज, मतलब आपने उसमें दो या चार सिर्फ क्या किया, यस टू से लेके फोर तक drops of sodium hydroxide add कर दिया। किसमें? इस सोल्यूशन ऑफ सोडियम सल्फेट में, और उसको छोड़ देंगे, थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और ऑब्जर्व करेंगे क्या इसमें कोई प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है, क्या ये पूरी तरह से डिसॉल्व हो जा रहा है। फिर क्या देखना है हमको? फिर एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल देना है। इसके लिए देखिए रिएक्शन देखते हैं, आइए। अगर मैग्नीशियम का सॉल्ट होगा तो मैग्नीशियम सल्फेट, याद रखिएगा जरूरी नहीं है सल्फेट हो, मैग्नीशियम क्लोराइड हो सकता है, मैग्नीशियम नाइट्रेट हो सकता है, पर, पर हमारा कैटायन फिक्स है, क्या होगा? मैग्नीशियम ही होगा। यहां पर सल्फेट होना कोई जरूरी नहीं है, मैग्नीशियम की सॉल्ट होगी ये पक्का है, ठीक है। तो मैग्नीशियम सल्फेट है और ये आपने ऐड किया सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्या फॉर्म कर रहा है? प्रेसिपिटेट फॉर्म कर रहा है। ये एरो देखिए क्या एरो रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एरो रिप्रेजेंट करता है प्रेसिपिटेट, डाउनवर्ड जो शो करता है प्रेसिपिटेट फॉर्म कर रहा है। कौन सा प्रेसिपिटेट है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का। याद होगा अल्कली जब रिएक्ट करती है मेटल के साथ तो उसके हाइड्रोक्साइड्स का प्रेसिपिटेट फॉर्म करती है। अब ये प्रेसिपिटेट जो है कैसा कलर का है? व्हाइट कलर का है, मैग्नीशियम का व्हाइट प्रेसिपिटेट है। और अब क्या करेंगे, इस पे एक्सेस ऑफ, पहले ड्रॉप वाइज डाला था, इसमें खूब सारा क्या करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड और डाल देंगे। देखेंगे स्टिल सॉल्युबिलिटी क्या है, एक्सेस मिलाने पर भी सॉल्युबल नहीं होगा, ठीक है ना। White precipitate will remain as white, excess मिलाने पर भी कलर चेंज नहीं होगा। आइडेंटिफाई कर लेंगे कि ये मैग्नीशियम का कैटायन है। यही तुम्हें पता करना है कि कौन सा वो कैटायन है। आइए अगला देखते हैं, फेरस के बारे में जानते हैं। जब हम फेरस की बात कर रहे हैं तो फेरस Fe2+ क्या दिया होगा? अगेन आपको एक कंपाउंड दिया होगा, ठीक है। कंपाउंड आपको एक, एक ऐसा कंपाउंड होगा जो आपको सिर्फ क्या करना है, बाहर फिजिकल रूप से नहीं पहचान पाएंगे यूजुअली, ठीक है। चांसेस है कि आप पहचान, फिजिकल भी पहचान लें, पर बाहर आप देखेंगे कि आपको एक कंपाउंड दे दिया जाएगा। अगेन फेरस सल्फेट दे दिया है, मैंने कहा इसमें कीवर्ड क्या है, फेरस होना चाहिए, सल्फेट सॉल्ट है ये जरूरी नहीं है। फेरस नाइट्रेट हो सकती है, फेरस क्लोराइड हो सकती है, पर फेरस की सॉल्ट होगी ये जरूरी है। अच्छा, जब आपको ये मिलेगा तो यूजुअली क्या होगा, ये खुद भी ग्रीन कलर में होगा। चलो यहां से पहचानना आसान हो जाएगा कि इसका सॉल्ट का कलर भी ग्रीन होगा। आपको क्या करना है इसमें, इसका सॉल्यूशन बनाना है। क्या करेंगे इसमें, पहले डिस्टिल्ड वाटर ऐड कर देंगे। किसमें, एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, एक टेस्ट ट्यूब लेंगे और इसमें इस सॉल्ट को ऐड करेंगे और उसमें डिस्टिल्ड वाटर करके बना करके इसका एक सोल्यूशन बना देंगे और इस सोल्यूशन को बना करके कम से कम चार अलग अलग टेस्ट ट्यूब में डाल देंगे। कितने में, चार टेस्ट ट्यूब में। और क्या होगा, अब इसमें ऐड करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड। कैसे ऐड करना है सोडियम हाइड्रोक्साइड? सोडियम हाइड्रोक्साइड आपको ऐड करना है पहले, सोडियम हाइड्रोक्साइड आपको ऐड करना है पहले ड्रॉप वाइज, है ना। सबसे पहले sodium hydroxide drop wise add करेंगे और फिर उसके बाद क्या करेंगे, देखेंगे कि प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गया। मेटल प्रेसिपिटेट बनना था, आपको याद होगा, मेटल हाइड्रोक्साइड बन गया। कौन सा प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है देखिए, आपको प्रेसिपिटेट मिल रहा है फेरस का, फेरस हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट बन रहा है। ये रहा F E O H whole twice. Reaction you have to learn, reaction याद करना जरूरी है। और क्या होगा, कैसे कलर का होगा प्रेसिपिटेट, डर्टी ग्रीन। सर ये डर्टी ग्रीन क्या होता है, क्या बदबू आने लगती है क्या? अरे नहीं भाई, डर्टी ग्रीन का मतलब है कि you will see the greenish colour in thicks and patches, इसीलिए कह रहा हूं डर्टी ग्रीन। और क्या होगा, अब आप इसमें क्या करिए, एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाइए और सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाइए, खूब ढेर सारा सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला दीजिए। देखेंगे कि एक्सेस मिलाने के बाद भी छोड़ देंगे थोड़ी देर तक, तब भी देखेंगे कि ये डर्टी ग्रीन कलर नहीं जा रहा है और dirty green colour represents F E two plus, that is ferrous ion को रिप्रेजेंट कर रहा है। सो ये डर्टी ग्रीन कलर, ये ग्रीन कलर क्या है, फेरस आयंस की पहचान है। क्लियर है? आइए अगला देखते हैं। याद रखिएगा कलर इज इंपॉर्टेंट। अगला जो हमारा पास एलिमेंट है वो है कैटायन है, जो वो है फेरिक। फेरिक आयरन की दो वैलेंसी है। बताइए what is, what are those elements called which have more than one valencies? क्या कहा? वेरिएबल वैलेंट। ऐसे एलिमेंट्स, हाँ ऐसे एलिमेंट जिनकी एक से अधिक वैलेंसी है, जैसे कि आयरन की दो वैलेंसी आपने देखा, लेड की भी दो वैलेंसी आती है, लेड की वैलेंसी टू और फोर आती है। कोई और एलिमेंट्स बताइए जिनकी एक से अधिक वैलेंसी है। हाँ अभी आयरन आपने देख लिया, आयरन का Fe2 फेरस और Fe3 फेरिक, ये दोनों में अंतर क्या है टू और थ्री में? तो जिसकी वैलेंसी कम होती है, छोटी होती है, उसके नाम में अस लग जाता है, जैसे कॉपर में भी Cu2 plus, तो क्यूप्रस और क्यूप्रिक। हाँ कॉपर की भी दो वैलेंसी है, छोटे वाले कॉपर की वैलेंसी में OUS क्यूप्रस लग जाता है और बड़े वाले कॉपर में जिसकी वैलेंसी ज्यादा बड़ी है उसमें क्यूप्रिक लग जाता है। सिमिलरली आयरन में भी Fe2 प्लस है, Fe3 प्लस है, तो टू प्लस है, छोटी वैलेंसी है, फेरस लग गया, और हम कर रहे हैं क्या, हम कर रहे हैं क्या, थ्री प्लस, और इसीलिए वैलेंसी में थ्री जैसे ही आ गया, बड़ी वैलेंसी आ गई तो फेरिक नाम हो गया। समझ गया ना? तो कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनके पास दो दो वैलेंसीज हैं, नॉट ऑल, ठीक है। और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहां पर फेरिक के बारे में। तो जब हम फेरिक सॉल्ट को, यस फेरिक सॉल्ट को देखिए यहाँ पे फेरिक क्लोराइड ले लिया है, पहचान कैसे सकते हैं? एक कलर पहचान तो ये है कि जब सॉल्ट मिलेगी आपको ब्राउनिश कलर की सॉल्ट मिलेगी, आप इससे भी पहचान सकते हैं। हाँ, इनकेस कलर ब्राउनिश कलर से नहीं आइडेंटिफाई कर पाए तो अब आप क्या करिए, इसमें ऐड करिए सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या होगा? प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा ferric, ferric hydroxide, F E O H whole thrice. कैसे मालूम चला कि ये फेरिक हाइड्रोक्साइड है? फेरस क्यों नहीं बोल रहे हैं? क्योंकि इसमें जो कलर होगा वो रेडिश ब्राउन होगा। यही रेडिश ब्राउन कलर जो कि फेरिक की आइडेंटिटी है, फेरिक की पहचान है, वो मिल जाएगी। जैसे डर्टी ग्रीन फेरस की पहचान थी, रेडिश ब्राउन जो पहचान है, हाँ वही रेडिश ब्राउन जो पहचान है वो पहचान है फेरिक की। अब आप में क्या करेंगे, एक्सेस मिलाएंगे इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड। एक्सेस मिलाने के बावजूद नो चेंज, हाँ नो चेंज, इसका मतलब है ये इसके बाद भी क्या रहेगा, फेरिक हाइड्रोक्साइड ही रहेगा, अर्थात फेरिक कंफर्म्ड, कैटायन कंफर्म्ड। आइए कॉपर पे थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि कॉपर रंग बदलेगा। चलिए कॉपर की बात करते हैं, सी यू टू प्लस की बात करते हैं। सॉल्ट लेते हैं कॉपर सल्फेट की। कॉपर सल्फेट की सॉल्ट ही पहचान दे देगी कि ये कॉपर है। कौन सा कलर बताया था कॉपर का? क्या कलर बताया था कॉपर का? ब्लू। आसमान कौन सा कलर है? ब्लू। चलो तो कॉपर सल्फेट के साथ क्या करना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड के मिलाएंगे। पहले ऐड करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड को ड्रॉप वाइज। ड्रॉप वाइज में क्या करेंगे, आप टू से फोर ड्रॉप्स पहले कॉपर हाइड्रोक्साइड में ऐड करेंगे सोल्यूशन में। सोल्यूशन कैसे बनाएंगे आप पूछ रहे हैं मुझसे, फिर मैंने कहा था ये सॉल्ट मिलेगी, आप इसमें डिस्टिल्ड वाटर मिलाएंगे, उसको अच्छे से शेक करेंगे और क्या करेंगे, दो या तीन टेस्ट ट्यूब्स में या चार टेस्ट ट्यूब में मैक्सिमम इसको बांट देंगे। बांटने के बाद क्या करेंगे, ऐड करेंगे ड्रॉप वाइज सोडियम हाइड्रोक्साइड। आपने पूछा सर चार टेस्ट ट्यूब क्यों लेंगे सर? हाँ अभी तो दो ही की जरूरत पड़ेगी, एक बार ड्रॉप वाइज और एक बार एक्सेस। अभी आगे कभी हम बताने वाले हैं इसके बाद बाकी दो कहां काम आएगा। हाँ हाँ इसके बाद आएगा काम, अभी हम इसको डिस्कस करेंगे। तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड डालने से क्या होगा, मैंने कहा अल्कली है, अल्कली क्या करती है, मेटेलिक हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट फॉर्म करती है। क्या? It forms the metallic hydroxide as precipitate, यही काम करती है। इसीलिए बार बार अल्कली डाल रहे हैं। क्यों एसिड नहीं डाल रहे हैं सर, क्यों इसमें एसिड नहीं डाल दे रहे हैं? तो जवाब यही है, alkali forms metallic hydroxide as precipitate. और कौन सा प्रेसिपिटेट बन रहा है? कॉपर हाइड्रोक्साइड। देखिए ये सिंबल है, डाउनवर्ड एरो दिख रहा है। और कॉपर ऑक्साइड क्या करती है? यस, कॉपर ऑक्साइड एक ब्लू कलर का प्रेसिपिटेट, ये मिक्स हो गया यहां पर, यहां पे होना चाहिए कॉपर हाइड्रोक्साइड। कौन सा कलर देगी? ब्लू कलर देगी। और ये ब्लू कलर ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, ये ब्लू कलर आगे जाकर के सॉल्युबल होने जाने वाला है। कलर तो डिसॉल्व हो जाएगा पर सॉल्यूशन ब्लू ही रहेगा।
सुन लिया बात को, कलर तो प्रेसिपिटेट चला जाएगा पर कलर क्या हो जाएगा, पूरे सोल्यूशन का ब्लूइश रह जाएगा। सोल्यूशन का कलर, सोल्यूशन कलर कलरलेस नहीं होने वाला है। मैंने कहा प्रेसिपिटेट डिसॉल्व हो जाएगा। आइए जिंक के बारे में बात करते हैं। जिंक भी, जिंक की सॉल्ट कौन सी लिया हम लोग ने, जिंक में जिंक सल्फेट ले लिया। ये कलरलेस अर्थात व्हाइट कलर की सॉल्ट होगी। हाँ, जैसे आपका घर का नमक होता है ना, वैसे कलर का मिलेगा आपको। इसमें ऐड करना है सोडियम हाइड्रोक्साइड। जब आप सोडियम हाइड्रोक्साइड ऐड करेंगे तो एक प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। ये जो प्रेसिपिटेट होगा वो सोडियम हाइड्रोक्साइड का, सॉरी जिंक हाइड्रोक्साइड का होगा, क्योंकि जिंक, जिंक हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगी। ये पहचानना आसान है क्योंकि ये व्हाइट रंग का शाइनी प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगी। कैसा? जिलेटिन मतलब होता है शाइनी, चमकीला, जैसे लगेगा किसी ने क्या कर दिया है, चमकदार कोई व्हाइटिश चीज अंदर डाल दी है। सोल्यूशन के बीच में आपको क्या होगा, व्हाइटिश प्रेसिपिटेट आपको क्या होगा, वाइब्रेट करता हुआ नजर आएगा, हाँ झिलमिल करता हुआ नजर आएगा, देखिएगा बहुत अच्छा लगेगा देखने में, जिंक कलर। तो कैसा प्रेसिपिटेट है, व्हाइट रंग का प्रेसिपिटेट है। और इसमें क्या करेंगे अब, और excess of sodium hydroxide add करेंगे। देखिए क्या होने वाला है, इसी प्रेसिपिटेट में जब आप excess of sodium hydroxide add करेंगे तो सोडियम जिंकेट फॉर्म होगा। सोडियम जिंकेट एक कलरलेस या सॉल्युबल मटेरियल है, जो कि इसका मतलब है कि एक्सेस में ये सॉल्युबल हो रहा है। तो अभी तक आपने जितने भी कंपाउंड पढ़े है ना, कॉपर के बाद, यहां से कॉपर के बाद कॉपर और ये जिंक, ये सॉल्युबल है। बाकी ऊपर जितने भी पढ़े हमने, ऊपर मैग्नीशियम पढ़ा, इनसॉल्युबल था, पढ़ा था मैग्नीशियम ना, इनसॉल्युबल था। फेरिक पढ़ा, इनसॉल्युबल था। फेरस पढ़ा, इनसॉल्युबल है। बट अभी पढ़ा कॉपर, मैंने कहा ब्लू कलर प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगा, सॉल्युबल हो जाएगा। जिंक पढ़ लिया, एक्सेस मिलाएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, सॉल्युबल है। आइए आगे बढ़ते हैं, और किसकी बारी है, देखिए अगला नाम है लेड का, Pb2+। याद रखिएगा लेड भी दो है, एक Pb2+ है, एक Pb4+ है, एक प्लम्बस है, एक प्लम्बिक है, पर हम बात कर रहे हैं Pb2+ प्लम्बस की, ठीक है। आपको पता होना चाहिए OUS कब लगना है और IC नाम के आखिरी में प्लम्बस है ना, इसका लैटिन नेम है प्लम्बस। तो लेड में सॉल्ट ली कौन सी, लेड नाइट्रेट। कैसी सॉल्ट होगी, व्हाइट कलर की सॉल्ट होगी आपको मिलेगी। इसको डिस्टिल्ड वाटर में ऐड करेंगे, सोल्यूशन बनाएंगे, चार डिस्टिल्ड, चार टेस्ट ट्यूब में डाल देंगे सोल्यूशन बना के बाद। पहले ऐड करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड ड्रॉप वाइज, देखेंगे कि अगेन प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। इस बार जो प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है वो लेड हाइड्रोक्साइड का होगा। हर बार उसी कैटायन का प्रेसिपिटेट बनता है, उसी कैटायन का प्रेसिपिटेट बनता है जिसकी सॉल्ट है, और वो प्रेसिपिटेट अगर लेड हाइड्रोक्स सॉरी लेड हाइड्रोक्साइड का है, जो कि हमारे केस में है प्लम्बस हाइड्रोक्साइड है, Pb2 का हाइड्रोक्साइड है, तो वो चौकी वाइट बनेगा। अब ये चौकी वाइट कैसा होता है, जब इसमें व्हाइट कलर के चौक के पाउडर का हाँ, कैसा दिखता है? पाउडर्ड, जैसे लगता है किसी ने क्या किया है, पाउडर डाल दिया चौक को क्रश करके, है ना। स्कूल में चौक होती है ना, जो बोर्ड में, ब्लैक बोर्ड में चौक यूज करती है टीचर, उसको क्रश कर दो तो जो पाउडर निकलता है चौक का, वैसा पाउडर सोल्यूशन में आपको दिखाई देगा। इसीलिए नाम है इसका चौकी व्हाइट। व्हाइट रंग के आपको लगेगा किसी ने पाउडर छिड़क दिया है। और ये भी, ये भी एक्सेस में क्या होगा, देखिए, जब ये लेड हाइड्रोक्साइड बन चुका है, ये lead hydroxide again sodium hydroxide के एक्सेस ऐड करने में क्या हो जाएगा, सॉल्युबल हो जाएगा। और सॉल्युबल हो जाएगा तो क्या बनेगा, सोडियम प्लम्बाइट, सोडियम प्लम्बाइट, और सॉल्युबल हो जाएगा ये। ठीक है, नतीजा क्या कहना चाहते हैं, अगेन प्रूव करना चाहते हैं कि कॉपर सॉल्युबल है, अभी आपने देखा जिंक सॉल्युबल है एक्सेस में, लेड पढ़ लिया वो भी सॉल्युबल है। तीन एलिमेंट्स आपने पढ़े, जो तीन कैटायंस पढ़े जो एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड में सॉल्युबल है, और तीन वो पढ़े जो सॉल्युबल नहीं है। तीन कौन से, मैग्नीशियम पढ़ा इनसॉल्युबल है, सबसे पढ़ा फेरिक और फेरस, ये तीनों क्या है, इनसॉल्युबल है। आइए एक लास्ट और है इसमें देखते हैं, और वो है कैल्शियम। हाँ कैल्शियम, कैल्शियम के आयंस को क्या करेंगे, कैल्शियम नाइट्रेट का सॉल्ट लेंगे। हाँ मैंने कहा सॉल्ट में परेशान मत होइएगा, यहां पे नाइट्रेट हो, सल्फेट हो, क्लोराइड हो, it doesn't make a difference. Make difference करने वाला कौन है, कैल्शियम का ये कैटायन, ये रहा Ca+, ये कैटायन इसमें कलर डिफरेंस शो करेगा। तो कैल्शियम की सॉल्ट को क्या करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड में ऐड करेंगे ड्रॉप वाइज। जब sodium hydroxide drop wise add कर देंगे, थोड़ी देर के लिए प्रेसिपिटेट को छोड़ देंगे, देखेंगे कि एक प्रेसिपिटेट फॉर्म फिर से हो रहा है। ये प्रेसिपिटेट क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम की सॉल्ट है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। कैसा प्रेसिपिटेट है, व्हाइट। इस बार ना जिलेटिनियस व्हाइट है। ध्यान दीजिएगा व्हाइट कलर के बहुत एलिमेंट्स आ रहे हैं और आप कंफ्यूज होने वाले हैं, इसीलिए इनके उस आइडेंटिफिकेशन वाले कलर को पहचानिए। याद रखिएगा इस बार चौकी व्हाइट नहीं है। क्या चौकी व्हाइट नहीं है? चौकी व्हाइट कहां था? लेड में था, है ना। और जिलेटिनियस व्हाइट कहां था? जिंक में था। जिलेटिनियस मतलब शाइनी व्हाइट, चमकीला व्हाइट, है ना। और ये कैसा है? सिंपली व्हाइट है। और इसमें भी कुछ खास बात है, अगर एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड इसमें ऐड करेंगे तो ये पार्टली सॉल्युबल हो जाएगा। स्पेरिंगली मतलब हो गया कि कुछ सॉल्व होगा, हाँ पार्शियली जिसे कहते हैं ना, पार्शियली सॉल्युबल हो जाएगा और कुछ सॉल्युबल नहीं भी रहेगा। ठीक है, तो कैल्शियम की खास बात है कि कुछ सॉल्युबल है, कुछ रिजॉल्व हो जाएगा, बाकी नहीं सॉल्व होगा। ठीक है, तो स्पेरिंगली सॉल्युबल है, पार्टली सॉल्युबल है, कुछ हद तक रिजॉल्व होने वाला है। ये एक अनोखा, अनक, अनोखा और अलग पदार्थ है कैल्शियम। हाँ, वो जो कैल्शियम कहते हैं ना, आपके दांतों के लिए जरूरी है, आपकी हड्डियों के लिए जरूरी है। क्या आपके टूथ में इसमें कैल्शियम है?
<laughs> याद करिए तो कैल्शियम टूथ, यस, हड्डियों के लिए, दांतों के लिए बहुत जरूरी पदार्थ है, उसी कैल्शियम की बात कर रहे हैं। अब याद रखेंगे, दांत का रंग सफेद, हड्डी का रंग सफेद, याद रखेंगे। कलर याद हो गया आपको? कैल्शियम का कलर तो नहीं भूलेंगे पक्का, और कॉपर का भी नहीं भूलने वाले हैं, ब्लू कलर। और यूनिक कलर कौन सा था? ग्रीन। डर्टी ग्रीन सबसे यूनिक कलर है फेरस का। चलिए अब आते हैं, यही मैंने कहा था दो टेस्ट ट्यूब आपके मैंने बचा के रखे थे, उस सॉल्ट सोल्यूशन के दो टेस्ट ट्यूब मैंने बचा के रखे थे। पहला टेस्ट ट्यूब यूज किया था आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, पहला आप ड्रॉप वाइज यूज कर रहे थे। दोबारा क्या करना था आपको, excess of sodium hydroxide use करना था। अब दो टेस्ट ट्यूब और यूज करने थे, मैंने कहा था सोल्यूशन के चार बनवाए थे ना रिएक्शंस को, मैंने कहा था चार टेस्ट ट्यूब में कन्वर्ट करना है, चार टेस्ट ट्यूब में रखना है। अब क्या होगा, अब इस बार क्या करेंगे, अमोनियम हाइड्रोक्साइड यूज करेंगे। क्या कहा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड यूज करेंगे। और अमोनियम हाइड्रोक्साइड को पहले ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे एक टेस्ट ट्यूब में, और चौथे और आखिरी वाले में क्या करेंगे, अमोनियम हाइड्रोक्साइड को ऐड करेंगे इन एक्सेस। हो गए चार की जरूरत, समझ में आया? अच्छा, कोई ये पूछना चाहता है कि सर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को क्यों नहीं यूज कर सकते हैं, है ना, या जिंक हाइड्रोक्साइड को क्यों नहीं यूज कर सकते हैं? देखिए जिंक हाइड्रोक्साइड तो पहली बात है अल्कली नहीं है, इसलिए यूज नहीं करेंगे। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड तो सर अल्कली है, तो उसको क्यों नहीं यूज करेंगे सर, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अरे भाई potassium hydroxide will give as same result as sodium hydroxide. Sodium hydroxide का रिजल्ट और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का रिजल्ट सेम आएगा, एग्जैक्टली सेम आएगा, ठीक है। तो इन केस अगर आपको पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूज करना है, डजंट मेक एनी डिफरेंस। जो अभी हमने पढ़े सारे रिएक्शंस, सब रिएक्शन सेम है, क्लियर, सब रिएक्शन सेम है, सारे कंपाउंड सेम है। बट अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक कमाल का रिएजेंट है, ये भी एक देखिए एक वीक अल्कली है। अब इसमें थोड़े से चेंज होने वाले हैं, क्या चेंज है ये मैं भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। स्टार्ट वहीं से करते हैं जैसे पहले किया था, मैग्नीशियम से स्टार्ट किया था पिछली बार, इस बार भी कहां से स्टार्ट करते हैं, मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम की एक सॉल्ट लेते हैं, व्हाइट कलर की सॉल्ट होगी। कौन से कलर की सॉल्ट होगी इस बार, अगेन मैग्नीशियम की सॉल्ट व्हाइट कलर की होगी। और मैग्नीशियम जो कि मैग्नीशियम क्लोराइड हमने लिया है, व्हाइट कलर की सॉल्ट से स्टार्ट करते हैं, ऐड करते हैं ड्रॉप वाइज, ऐड करते हैं इसमें ड्रॉप वाइज क्या ऐड कर रहे हैं इस बार, अमोनियम। ध्यान दीजिएगा अमोनियम हाइड्रोक्साइड ऐड कर रहे हैं, अगेन व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। कैसा प्रेसिपिटेट, व्हाइट प्रेसिपिटेट किसका फॉर्म होगा, मैग्नीशियम का इस्तेमाल कर रहे हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। ये व्हाइट प्रेसिपिटेट एक्सेस में भी सॉल्युबल नहीं है, तो ये सिमिलर हो गया। सिमिलरिटी किसके साथ सिमिलरिटी है, मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम का आयन की पहचान आसान है, व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगा और एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला, व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गया, चेंज नहीं रहा, इनसॉल्युबल रह गया। और अगर अमोनियम हाइड्रोक्साइड का भी इस्तेमाल किया तो भी व्हाइट ही बनेगा, अर्थात no change in sodium hydroxide as well as ammonium hydroxide. अगला आते हैं और फेरस को चेक करते हैं, Fe2 को चेक करते हैं। फेरस सॉल्ट को क्या किया, ड्रॉप वाइज ऐड किया अमोनियम हाइड्रोक्साइड में, एक प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है, प्रेसिपिटेट है आयरन हाइड्रोक्साइड। अब ferrous hydroxide, iron two hydroxide, dirty green colour का प्रेसिपिटेट होगा, हाँ डर्टी ग्रीन कलर का प्रेसिपिटेट होगा, और एक्सेस में ये भी इनसॉल्युबल है, no change, no change. Sodium hydroxide में भी यही पढ़ा था, याद करिए, अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, हाँ अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, यहां भी वही हो रहा है, नो चेंज। आइए अब फेरस का भाई कौन है? फेरस छोटा भाई है तो बड़ा भाई कौन है इसका? फेरस का बड़ा भाई कौन है? फेरिक। कैसे? मैंने बताया था ना, जिसकी वैलेंसी ज्यादा होगी उसमें आईसी इक लग जाएगा, जिसकी वैलेंसी कम होगी उसमें ओ यू एस लग जाएगा। फेरिक, ठीक है, वैलेंसी थ्री है इसीलिए फेरिक बोल रहा हूं। तो अगेन आयरन की एक सॉल्ट ले लिया हम लोग ने, ऐड किया अमोनियम हाइड्रोक्साइड, देखा प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। ये जो प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है ये रेडिश ब्राउन कलर का है, ये रेडिश ब्राउन कलर कंफर्म कर देगा कि ये फेरिक है। फेरिक की पहचान है रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट, और एक्सेस मिलाएंगे अगेन इनसॉल्युबल रहेगा, अगेन रिपीट हो गया, एकदम सिमिलर है property to the sodium hydroxide. यही था। आइए अब चेंज होने वाला है, क्या चेंज होने वाला है थोड़ा यहां पर ध्यान देना है, यहां आपको चेंज मिलेगा। अगेन कॉपर की सॉल्ट लेंगे, कॉपर की पहचान सबसे आसान है, ब्लू कलर, याद है ब्लू कलर, आसमान नीला है, कॉपर नीला है, ठीक है। इस नीले कॉपर को, कॉपर की सॉल्ट लिया हम लोग ने, कॉपर सल्फेट ऐड किया इसमें sodium hydroxide, drop wise add करने पे प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है, हो रहा है प्रेसिपिटेट फॉर्म। ये देखिए एरो क्या दिखा रहा है, प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। ये जो कॉपर हाइड्रोक्साइड है, ध्यान से देख लीजिए प्लीज, प्रेसिपिटेट कॉपर हाइड्रोक्साइड है, ये पेल ब्लू, हाँ हल्का ब्लू को कहते हैं pale blue, light blue colour होता है ना, उसको कहते हैं क्या, पेल ब्लू प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। और ये पेल ब्लू प्रेसिपिटेट जो लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट है क्या कर रहा है, प्रेसिपिटेट सेटल डाउन कर जाएगा, पर जैसे ही क्या करेंगे इसमें और ऐड करेंगे, देखिए इसी में क्या करेंगे दोबारा फर्दर, देखिए यहां पर इन्हीं रिएजेंट्स में दोबारा क्या कर रहे हैं, excess of excess of ammonium hydroxide add कर रहे हैं, तो ये बन रहा है, ये बन रहा है कॉपर अमोनिया सल्फेट, जिसको हम कह रहे हैं टेट्रामाइन कॉपर टू सल्फेट। ध्यान दीजिएगा, टेट्रामाइन कॉपर टू सल्फेट, ठीक है ना, कॉपर अमोनिया सल्फेट, दिखा नाम देखिए, कॉपर अमोनिया सल्फेट, क्या नाम है, टेट्रामाइन कॉपर टू सल्फेट। और ये एक डीप ब्लू कलर का, डार्किश ब्लू का, लाइट ब्लू नहीं, डार्किश ब्लू कलर का एक पूरा सोल्यूशन हो जाएगा, अर्थात एंटायर सोल्यूशन क्या हो जाएगा, डीप ब्लू कलर का चेंज हो जाएगा। और यही सबसे बड़ा चेंज है अमोनिया में, यस, अमोनियम हाइड्रोक्साइड में और सोडियम हाइड्रोक्साइड में। सोडियम हाइड्रोक्साइड में आपने पढ़ा था कि कॉपर को मिलाएंगे तो सॉल्युबल हो जाएगा, है ना, पर उसमें ये टेट्रामाइन कॉपर सल्फेट फॉर्म नहीं होता था, उसमें सिर्फ फॉर्म होता था कॉपर हाइड्रोक्साइड, ठीक है ना। यहां पर क्या हो जा रहा है, एक नया केमिकल फॉर्म हो जा रहा है जो कि इसको डीप ब्लू कलर दे रहा है। डीप ब्लू कलर किसका है, deep blue colour, deep blue colour किसका है, ये copper, sorry tetramine copper sulphate, है ना, अलग चीज। यही डिफरेंस है सोडियम वाले हाइड्रोक्साइड वाले में और अमोनियम हाइड्रोक्साइड में। आइए एक और एलिमेंट देखते हैं, जिंक की बात करते हैं। जिंक व्हाइट कलर है, कलरलेस जिसको कह रहे हैं। ऐड करेंगे इसमें ड्रॉप वाइज अमोनियम हाइड्रोक्साइड, देखेंगे अगेन एक प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, वो प्रेसिपिटेट होगा जिंक हाइड्रोक्साइड का। कैसा प्रेसिपिटेट होगा, जिलेटेनियस होगा, जिलेटेनियस होगा, व्हाइट प्रेसिपिटेट होगा, और ये व्हाइट प्रेसिपिटेट एक्सेस में सॉल्युबल हो जाएगा। क्या फॉर्म हो रहा है जो सॉल्युबल हो जाएगा? देखिए ये जो व्हाइट प्रेसिपिटेट है, जिंक हाइड्रोक्साइड व्हाइट प्रेसिपिटेट है, excess of ammonium hydroxide add करते ही ये डिसॉल्व हो जा रहा है। सोडियम सॉरी जिंक का भी टेट्रामाइन जिंक सल्फेट बन जा रहा है। जैसे कॉपर का टेट्रामाइन बन गया था ना, अर्थात कॉपर अमोनिया सल्फेट, वैसे ही जिंक अमोनिया सल्फेट। क्या? जिंक अमोनिया सल्फेट। हाँ भाई नाम में देखो ना, जिंक अमोनिया और सल्फेट, पर नाम क्या है? जिंक अमोनिया सल्फेट का नाम है टेट्रामाइन जिंक सल्फेट। ये वो केमिकल है जो इसे क्या करता है, एक्सेस में सॉल्युबल हो जाता है। अर्थात इसका कलरलेस जो रीजन है वो ये है, कलरलेस का रीजन ये है। आगे लेड को भी देख लेते हैं, लेड में क्या बदलाव आ रहा है। लेड, जब हम लेड की बात करते हैं तो लेड नाइट्रेट का सॉल्ट लिया, व्हाइट रंग का सॉल्ट है, ऐड किया हमने अमोनियम हाइड्रोक्साइड, फॉर्म किया white precipitate. Again white precipitate कैसा होगा? चौक के डस्ट के जैसा होगा। आपको लगेगा कि किसी ने चौक क्या की है, चौक का डस्ट पानी में डाल दिया है, सेटल डाउन कर दिया है, ऐसा लगेगा। ये चौकी पाउडर कोई और नहीं होगा, लेड हाइड्रोक्साइड होगा, जो कि एक्सेस में सॉल्युबल हो जाएगा, एक्सेस में सॉल्युबल हो जाएगा, सॉल्युबल है। एक नाम नहीं आया, बताइए किस एलिमेंट का नाम नहीं आया जिसको हमने लेड के साथ तो रिएजेंट किया था, इसके साथ नहीं किया, क्या नाम था उसका? हाँ हाँ सोचो, इतने सारे एलिमेंट्स के नाम आए, कैटायंस के नाम आए, एक एलिमेंट रिपीट नहीं हुआ।
कौन सा वो एलिमेंट था, जल्दी बताइए, मैं बता दूं आपको कौन सा एलिमेंट है। बताइए, एक एलिमेंट ऐसा है जिसको हम लोग ने लेड हाइड्रोक्साइड के साथ किया था, रिएक्शन किया, उसका व्हाइट प्रेसिपिटेट भी फॉर्म हुआ, पर यहां पर हम अमोनियम के साथ नहीं कर रहे हैं। जरा उसका जल्दी से नाम बताइए। तो उसका नाम है कैल्शियम। देखिए ध्यान नहीं दे रहे हैं आप, calcium. Calcium does not form precipitate, ध्यान दीजिएगा, calcium does not form precipitate with ammonium hydroxide, इसीलिए इसका यूज नहीं करते हैं। ठीक है, कलर चेंजिंग शो नहीं कर पाता है। ठीक है, प्रेसिपिटेट जब कलर ही नहीं शो कर पाएगा इसीलिए यूज नहीं कर पा रहे इसका। आइए अब अभी तक आपने देखा कि अल्कली का यूज हम कर रहे थे मेटल के साथ, मेटल की सॉल्ट के साथ, अब सिर्फ मेटल के साथ करेंगे। क्या चेंज है, क्या चेंज है देखिए, अब हम अल्कली को रिएक्ट करा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, अल्कलीज ऑन मेटल, ध्यान दीजिएगा, अल्कली को रिएक्ट करा रहे हैं मेटल के साथ। क्या होने वाला है, जब भी मेटल और अल्कली, याद रखिएगा सॉल्ट नहीं है, please do not confuse, salt नहीं है इस बार, अकेला मेटल है, ओनली मेटल है। अच्छा आप पूछेंगे सर एसिड में क्या होता है, तो देखिए एक्टिव मेटल, कौन सा metal, metal above hydrogen, hydrogen से ऊपर जितने भी मेटल एक्टिविटी सीरीज में, मतलब पोटेशियम से लेकर के लेड तक, सब वो जो ऊपर वाले हैं, हाइड्रोजन के ऊपर वाले, उन्हें कहते हैं एक्टिव मेटल। जब रिएक्ट करते हैं एसिड से तो वो बनाते हैं सॉल्ट और हाइड्रोजन। ठीक है, यही सेम, यही सेम हम यहां बोलने वाले हैं, metal react with alkalis to form salt and hydrogen, exactly same है। क्या चेंज है? कोई चेंज नहीं है। ठीक है, बट ध्यान देने लायक बात है कि ये अल्कली क्यों यूज करते हैं सर? क्वेश्चन ये है, अरे अल्कलीज आर रिएक्टिव, ठीक है, इनमें अल्कलीज में क्या है, रिएक्शन फास्ट होता है, और अल्कली को भी आपको कैसा लेना है, हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड लेना है। देखिए स्टार्ट करते हैं, जिंक का रिएक्शन कराते हैं, zinc, zinc react with sodium hydroxide, याद रखिएगा hot and concentrated sodium hydroxide लेना है। देखेंगे कि एक कलरलेस सॉल्ट फॉर्म होगी, नाम होगा सोडियम जिंकेट। सॉल्ट का नाम याद कर लेना चाहिए क्योंकि रिएक्शन आपको कंप्लीट दी रिएक्शन करके आ सकता है। क्या आपको ऐसे करके देगा, zinc plus sodium hydroxide, arrow लगा के स्पेस देके डैश डैश छोड़ देगा। आपको ये, ये रिएक्शन भी लिखना है और वो बैलेंस रिएक्शन कंप्लीट करना है, ये आएगा। समझ गए कैसा क्वेश्चन बनने वाला है इस टॉपिक पे? या आपको हो सकता है ऐसा क्वेश्चन आ जाए, what happen when zinc is added to a hot and concentrated solution of sodium hydroxide.
सुन लिया क्वेश्चन आपने, क्या क्वेश्चन बनने वाला है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो अब आप देखेंगे कि सॉल्ट बनने वाला है जिंक का, नाम है सोडियम जिंकेट और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। Similarly zinc is reacted with potassium hydroxide के हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन से, अगेन पोटेशियम जिंकेट फॉर्म होगा, पोटेशियम जिंकेट फॉर्म होगा, ये भी एक कलरलेस सॉल्ट होगी, कलरलेस सॉल्ट होगी and hydrogen gas is released. Chemical का नाम याद कर लीजिए, आपको बहुत काम आने वाला है, ठीक है। अभी हमने क्या किया, जिंक का इस्तेमाल किया, अब हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं एल्युमिनियम का और लेड का। ध्यान दीजिएगा ये तीनों एलिमेंट्स हम जिसकी बात कर रहे हैं, जिंक, एल्युमिनियम, लेड, इनमें कुछ विशेषता है। ये तीनों, ये तीनों कुछ विशेष तरह के एलिमेंट्स हैं। आपको बताना है व्हाट इज दैट, क्या है इन तीनों की विशेषता, सोडियम की, सॉरी जिंक की, एल्युमिनियम की और लेड की। व्हाट इज दैट स्पेशलिटी, कुछ बताइए जब तक मैं आपको बताता हूं आगे। <laughs> चलिए फिर मैं अभी आपको बता दूंगा, जब आप मुझे लिख दीजिए, टाइप कर लीजिए। एल्युमिनियम की बात करते हैं, एकदम सिंपल सा रिएक्शन है। एल्युमिनियम रिएक्ट करेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, बट याद रखिएगा इस बार सोडियम हाइड्रोक्साइड को क्या करना है, बॉइलिंग करना है, बॉइलिंग कॉस्टिक अल्कली, ठीक है। बॉइलिंग लिखा है मतलब अगेन आपको रिएक्शन बहुत हाई टेम्परेचर पे ले जाना है, क्योंकि इसमें सोल्यूशन लिखा है तो इसीलिए इसमें क्या लिखा है, एडेड वाटर लिखा है। तो एल्युमिनियम, एल्युमिनियम को जब रिएक्ट कराएंगे तो क्या करेगा, सोडियम मेटा एल्यूमिनेट, ये एक सॉल्ट है और अगेन ये भी एक कलरलेस सॉल्ट फॉर्म हो रही है और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। सिमिलर रिएक्शन है, सिमिलर रिएक्शन है। अगर इसको क्या करेंगे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेंगे, बस सॉल्ट का नाम हो जाएगा पोटेशियम मेटा। इसमें सोडियम से रिएक्ट कराया था इसीलिए सोडियम मेटा हो गया, इसमें पोटेशियम से रिएक्ट कराया था तो potassium meta aluminate, again colourless salt है। अच्छा, एल्युमिनियम को जब हम रिएक्ट कराते हैं अल्कली के साथ, खास करके फ्यूज्ड अल्कली के साथ, तो ये सोडियम एल्यूमिनेट फॉर्म करता है, ठीक है ना। सोडियम एल्यूमिनेट, मेटा हट जाता है। देखिए sodium, aluminium plus sodium hydroxide gives you sodium aluminate. चलिए आगे बढ़ जाते हैं, लेड के साथ भी देख लेते हैं, एकदम सिमिलर रिएक्शन है। Lead with sodium hydroxide, lead के साथ क्या होगा, सोडियम प्लम्बाइट फॉर्म करेगा। क्या वर्ड है, सोडियम प्लम्बाइट है। Again lead with potassium hydroxide तो पोटेशियम प्लम्बाइट, दोनों ही कलर सॉल्ट है प्लस हाइड्रोजन। अब आप ध्यान से सुनिए, लेड, एल्युमिनियम और जिंक, ये तीनों ही क्या है, एम्फोटेरिक एलिमेंट है। सर ये क्या होता है, एम्फोटेरिक क्या होता है? अरे भाई एम्फोटेरिक वो एलिमेंट्स होते हैं, they react with acid, they react with alkali to produce salt and water.
अर्थात ये दोनों ही क्या कर सकते हैं, एसिड से भी रिएक्ट कर सकते हैं, अर्थात they form acidic oxide as well as basic भी। हाँ, एम्फोटेरिक नेचर के हैं, ठीक है। यूजुअली क्या होता है, ध्यान से देखिए, मैं एग्जांपल से समझा रहा हूं। नॉन मेटल ऑक्साइड्स होते हैं, देख लीजिए, non metal oxide, non metal oxides, example दे दूं कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा एग्जांपल दे दूं सल्फर डाइऑक्साइड या सल्फर ट्राइऑक्साइड। ये सब क्या होते हैं, एसिडिक ऑक्साइड होते हैं। कैसे होते हैं, एसिडिक ऑक्साइड। क्यों? क्योंकि they are, they are the oxides which on adding water will become acid. जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, आगे जाकर के पानी ऐड करने पे क्या बन जाएगा, कार्बोनिक एसिड। सल्फर डाइऑक्साइड है, पानी ऐड कर दोगे क्या बन जाएगा, सल्फ्यूरस एसिड। सल्फर ट्राइऑक्साइड है, पानी ऐड कर दोगे क्या बन जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड। देखा आपने, तो these are the non metal oxides, they on adding water becomes acidic in nature. आप कई बार इसको बोलते हैं एसिड एनहाइड्राइड, इनको कहते हैं। अब दूसरा एग्जांपल लेता हूं। दूसरा एग्जांपल है आपके पास मेटल, मेटल ऑक्साइड्स का। अब कोई भी मेटल ले लीजिए, है ना, कोई भी मेटल ले लीजिए, आप ले लीजिए सोडियम ऑक्साइड का नाम लीजिए, सोडियम परऑक्साइड का नाम ले लीजिए, ठीक है। आप ले लीजिए पोटेशियम ऑक्साइड का नाम लीजिए, ठीक है। आप और कोई ले लीजिए, कैल्शियम ऑक्साइड का नाम ले लीजिए। ये जो मेटल ऑक्साइड होते हैं ये बेसिक ऑक्साइड होते हैं। क्या होते हैं? बेसिक ऑक्साइड होते हैं। याद रखिएगा, बेसिक ऑक्साइड। अगेन इसका नाम क्यों है बताइए, why they are called as basic oxide? क्योंकि मेटल ऑक्साइड्स जो हैं ये पानी ऐड करने पे क्या होते हैं, सॉल्युबल बेसिस या इवन बेसिस फॉर्म करते हैं। Oxides and hydroxides of metal are bases. Please listen very carefully. क्या? Oxides and hydroxides of metal are bases. Definition clear है बेस की? बहुत आसान डेफिनेशन है। तो मेटल है ये सोडियम, मेटल है ये पोटेशियम, मेटल है ये कैल्शियम। तो आप मेटल का इस्तेमाल करिए, आप जिंक बोलिए, एल्यूमिनियम बोलिए, मैग्नीशियम बोलिए, इनके ऑक्साइड्स क्या हैं? मेटल ऑक्साइड्स हैं, so they usually form basic oxide. Clear है? अब आता है एम्फोटेरिक। हाँ भाई, ये तीनों में से अलग हो गए एम्फोटेरिक। ये एम्फोटेरिक क्या है भाई? तो ये वो ऑक्साइड्स हैं जो होते तो मेटल के हैं, होते तो मेटल ऑक्साइड हैं, है ना। जैसे मैंने कहा जिंक का, लेड का और एल्यूमिनियम का, पर ये एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं। कौन से होते हैं? एम्फोटेरिक ऑक्साइड। सर ये एम्फोटेरिक क्या होता है बताया तो, एसिड एंड बेसिक दोनों प्रॉपर्टीज के अंदर है, दोनों के साथ रिएक्ट कर सकते हैं, ठीक है। That is why they are amphoteric. इसीलिए मैंने कहा था इन मेटल्स को थोड़ा ध्यान से देखना, इन तीनों मेटल्स को ध्यान से देखना। अब इनके ऑक्साइड के साथ अगर रिएक्शन हो तो क्या होगा, फिर से सुन लो क्या मैंने कहा। अभी हमने लिया था सिर्फ मेटल, है ना, कौन सा मेटल लिया, जिंक लिया, ये रिएक्शन देखा था हमने। क्या रिएक्ट किया, सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट कराया, बनाया एक सॉल्ट और बनाया, बना क्या, हाइड्रोजन। अब यहां पर एक चेंज करूंगा और रिएक्शन आपको याद हो जाएगा, आगे रिएक्शन आपको याद नहीं करना पड़ेगा। हाँ रिएक्शन याद नहीं करना पड़ेगा, एक चेंज करूंगा। अब इस मेटल में मेटल ऑक्साइड ले लूंगा। कौन सी ऑक्साइड है, मैंने कहा जिंक, मैंने कहा था एम्फोटेरिक नेचर की है, या ले लूंगा जिंक ऑक्साइड। अब जिंक ऑक्साइड को रिएक्ट कराएंगे अल्कली से, क्या होगा, यहां पर हाइड्रोजन की जगह क्या बन जाएगा, क्या चेंज देखा आपने, मैंने ऑक्सीजन ऐड किया यहां मेटल पर और यहां हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ऐड कर दिया, so it forms water not the hydrogen. अब यहां पे क्या हो जाएगा, वाटर फॉर्म करेगा। क्या हुआ, देखिए ये एसिडिक हो गया ना, एसिडिक ऑक्साइड की तरह रिएक्ट कर रहा है, acid reacts with a base to form salt and water, neutralisation कर रहा है जिंक हाइड्रो, जिंक ऑक्साइड कर रहा है ना। सो ये क्या कर रहा है, अभी एसिडिक प्रॉपर्टी शो कर रहा है। मैंने कहा था आपको, कैसे पता चला एसिडिक प्रॉपर्टी शो कर रहा है, जैसे ही जिंक की जगह जिंक ऑक्साइड लेंगे, देखिए एक ऑक्सीजन मैंने यहां बढ़ाया, यही ऑक्सीजन क्या करेगा, इस हाइड्रोजन में जाकर के ऐड हो जाएगा। अब ये हाइड्रोजन नहीं बनेगा, वाटर बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा, तो सॉल्ट एंड वाटर फॉर्म करेगा। एंड आप जानते ही हैं acid reacts with bases to form salt and water only, and this is called as neutralisation. तो बेस है ही, ये एसिड, एसिड की तरह बिहेव कर रहा है, हेंस प्रूफ। यहां सब में ऐसा कर सकते हैं। आइए अब आपको आगे रिएक्शंस दिखाते हैं ऐसा होता हुआ। याद मत करिए, समझिए प्लीज, ठीक है, याद मत करिए। एम्फोटेरिक ऑक्साइड, आइए पढ़ते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। तो amphoteric oxide and hydroxides are those compound, देखिए ध्यान से, are those compounds that reacts with both acids and alkalis to form salt and water. ध्यान दिया आपने? हाँ, बहुत चीज ध्यान देनी होती है आपको, बहुत सावधान हो जाइए, ठीक है। अगर आप सावधान नहीं हैं तो आप मिस आउट कर जाएंगे चीजों को। देखिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको एक एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स में जिंक ऑक्साइड का रिएक्शन देख लीजिए। जिंक ऑक्साइड आपने लिया, रिएक्ट कराया सोडियम हाइड्रोक्साइड से, सोडियम जिंकेट फॉर्म हुआ और वाटर फॉर्म हो गया। हेंस प्रूफ, हेंस प्रूफ हो गया कि नहीं? एक और रिएक्शन देखोगे। चलो अब जिंक हाइड्रोक्साइड भी देख सकते हैं आप, जिंक ऑक्साइड तो देख लिया, हाइड्रोक्साइड सिमिलर सिमिलर रिएक्शन है, सिर्फ बैलेंसिंग करनी है ध्यान से आपको। रिएक्टेंट्स सेम नहीं है, बस यहां पे हाइड्रोक्साइड ले लिया है, पर आपके प्रोडक्ट सेम है। ध्यान से देखिए, प्रोडक्ट सेम है, एक सॉल्ट फॉर्म हो रही है सोडियम जिंकेट और वाटर फॉर्म हो रहा है, प्रोडक्ट सेम है। यही रूल एल्यूमिनियम पे भी अप्लाई हो रहा है, A L two O three। जैसे ही एल्यूमिनियम ऑक्साइड ले लिया आपने, यहां पर फॉर्म करेगा वाटर। क्या कहते हैं, क्लियर है? वेरी क्लियर है। So this will bring to the entire session of the analytical chemistry. मैंने कहा था ये छोटा प्यारा नन्ना मुन्ना चैप्टर है, हमने साथ में फिनिश कर दिया है। और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने इस चैप्टर को हल्के में लिया तो you are going to miss many marks. आपके प्रैक्टिकल्स में भी बहुत सारे मार्क्स कटने वाले हैं, आपका प्रैक्टिकल का कंसेप्ट बहुत अच्छा चला जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इस पर बेस्ड थ्योरी क्वेश्चंस आ रहे हैं। व्हाट हैपन व्हेन करके क्वेश्चन आ सकता है, या what will happen when we mix this with this, समझ गए ना। रिएक्टेंट बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं, इनकम्प्लीट रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं, ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन इस पर से आने वाले हैं। सो, मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में, लाइव वीडियो में, और आपके ही ढेर सारे प्यार भरे कमेंट्स मिल रहे हैं। And thank you and thank you and thank you for all your lovely comments. हाँ, मैं अगर कुछ कमेंट्स, कुछ मैसेजेस पे जवाब नहीं दे पा रहा हूँ तो मुझे सॉरी है मेरी तरफ से, क्योंकि I am really really sorry because I am a principal in CBSE school और मेरे स्कूल में बहुत सारी हेक्टिक एक्टिविटीज चल रही हैं and I am throughout day there as a regular principal, as a full day principal. So कभी कभी मैं जवाब नहीं दे पाता हूं, तो प्लीज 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 मुझे इग्नोर कर दीजिएगा। हाँ, मैं आपका बहुत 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 शुक्रगुजार हूं आईसीएसई मेरे प्यारे सुपरस्टार्स का और राइजिंग स्टार्स का, क्योंकि आप बहुत सारे कमेंट्स लिख रहे हैं, बहुत सारे प्यार भरे मैसेजेस लिख रहे हैं। मैं कई बार उनको जवाब नहीं दे पाता हूं, रिग्रेट फील करता हूं, but I am really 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 thankful to you people for showing all the love and all the showers. Please please keep this love, keep helping me, keep sharing with your friends and all. हाँ, मेरी कोशिश रहेगी जब मौका मिलता है, शायद कुछ समय लग सकता है, पर मैं हमेशा करता हूं, आपके मैसेज को देखता हूं, कमेंट करने की कोशिश करता हूं, लाइक कर देता हूं नहीं तो, और आपका प्यार, आपका कमेंट बरकरार रहना चाहिए। सो मिलते हैं अगले लाइव वीडियो में, जो हर दिन हो रहा है हमारा रात को 10 बजे। Bye and take care.